तो आज मैं आपको चोटी बच्ची की साथ से आठ साल की बच्ची की टूलिप शलवार दराने के तरीका बता रहे हूं इसके लिए इसकी जो चुड़ाई है जो इसका अरस था वो तक्रीबं 30 इंच है इस तरह तो यह एक्स्ट्रा बाद में निकाल दूँगी इसलिए मैंने इसी तरह फोल्ड किया है और इसके लंबाई जो है वो मैंने डबल करके 27 इंच ली है और यह डबल है तो अब यहां से मैं इसका जब मैं इसकी कटिंग करूंगी उसके बाद फिर इसकी मेजर्मेंट के हिसाब स इसे में उपड़ शोटी सी इसकी बैल डालूँगी या लास्टिक के लिए एक्स्ट्रा फैबिक डालूँगी तो यहां पर अब मैं इसे फोल्ड कर लूए इस तरह बाद कर लेंगे नहां से फोड़ा एक्स्ट्रा कपड़ा है इससे तरह रहने देंगे और यह जो नीचे इससे बिद्कुल नोफ बनाए है मैंने इसकी यहां पर मैं कटिंग कर देंगे तो यहां पर मैं तिकलिबन दो इंच पर इस तरह निशार लगाऊंगी और यहां से इसकी गुलाई की शेप में कटिंग करते हूं में कटिंग दो इंच ही करिएगा दो आइंच से ज्यादा करेंगे तो ज्यादा चोड़ा हो जाएगा है यह दिखिए इस तरह इसकी कटिंग कर लिए अब हम इससे उस तरह खोलेंगे और यह मेरे पास कट्ण राई है इसको शेद्द देते हुए हम इसको फ्रोल करेंगे इस तहां हमें बिल्कुल जैसे हम समोसा अगर बनाते हैं तो इसकी बट्टी को जैसे हम शेव देते हैं बंड़ने जो नीचे इसी की चोड़ाई है तो इसे लमबाई और चणिके बैण परप की जैसमें अच्छे की सब्सक्रेइब यह लमबाई और चोड़ाई बनाते हैं यहां से लिए तीम उपन होगा और इसकी सेटिंग हम अपने साफ से थोड़ी सी अच्छे तरीके से करेंगे और यह जो उपर से इसका घेर है यह भी हमें बहुत ज्यादा नहीं चाहिए क्योंके पच्चियां जो है दुबली पतली होती है और बैल्ड वली शिल्वार जो है जिस पर चुंटे आती है वो इतनी छोटी बच्चियों को सूट में ही करती है तो इसका घेर भी हमने बहुत ज्यादा नहीं रखना यह दिखें अब मैं इसकी सेटिंग कर ली है कि यहां से नीचे से इसका पाइंचा मैंने तीन इंच चोडाई और तीन इंच गहराई में है जाएंच लिए इस तरह तो अब मैं इसकी यहां से लेंच रखंगी और मैं यहां से प्ट्षीस नीच अच्छिए अइसल चुछ टराय इसला हम अब सतना है कि इस नीचे और आप इह तो आहँएर हम आखँ एन संच कुझानों को मिलाते हुए इसकी कटिंग कर देंगे अब यह जो उपर वाला फैप्रिक है इसकी महिल किसे शेव देंगी यहां से इसको यह गुलाई में ही थोड़ी से शेव दे लेंगे इस तरह है और इसकी कटिंग कर देंगी कि अब जो है यह जो मैंने कटिंग की है इसके साथ साथ मैं मिशान लगा लूँगी और यह जो अंदर वाला पड़िक है यह भी में पास एक्स्ट्र है यह जो मुझी चाहिए तो इसकी ही मैं यहां से बढ़ा के कटिंग करेंगे यह एक्स्ट्रा फड़िक निकल गया और यह हमारे पास इस तहां यह जो निशान लगावा है इसी हम और अच्छे से डाख कर लेंगे ताके जब हमारी सब्गी किस लाई आए तो वो इसके उपर आए इस तहां रखके और यह वाली जो हमारी क्रीश है इसको मैं अच्छी तहां डिखा रहेंगे किस लाई करते हुए यह भी जब हमारे पास क्रीश कर निशान आएगा तो हमें काफे सामी होगी तो इसे दोने दर्फ से इस तरह बठा रहेंगे अब हम इसका आसल कप करेंगे तो अब यह देखें अब यह दबल कपड़ा है और डबल कपड़ा एक दोने साइड के पांचे हैं तो यह शर्वार की कटिंग आप इसी तरह रखें इसके लैंध, इसका घेर और इसका जो स्टाइल है वो आप बढ़ा सकते हैं अपने साइस के मजलमिन के हिसाब से इस यह वाला साइस जो है वह धुछान तब की बच्ची के लिए बीकल परक्षक है और आप अपना चाहें बढ़ा सकते हैं या कम कर सकते हैं तो इतनी बच्ची के लिए यह दुखें यहां से अब मैं इसका आसन लोगी गेर और आसन की लंबाई और चुड़ाई तो यहां से आसन की जो चुड़ाई है वो दस इंच तक इनफ है और लंबाई भी में दस इंच तक लोगी इस तरह और इसके निशान लगाके कि इस तरह से निशान लगाके इसकी कटिंग कर दूँगी और इसकी कटिंग इस तरह गोल तरीके से होगी जैसे हम पैन प्रॉजर की या शोल्डर की कटिंग करते हैं इस तरह इसकी कटिंग हो गई है अब हमें जितनी इंट चाहिए अगर वह कम है तो हम उसकी यह देखें अब मैं इसकी आदर इंच यहां से मारजन छोड़ूँगी और आदर इंच उपर से मारजन छोड़ूँगी जो स्लाई में आएगा तो में पास अब यह 25 इंच लेंध है इसक और मैंने 25 से थोड़ा बहार के करता था इसको तो 25 के बाद अब मुझे जितना चाहिए उतना में बैल लगा लूँगी तो मुझे 28 इंच चाहिए त्यार तो मैं यहां पर ती इंच बैल का लूँगी और 1.5 इंच एक्स्ट्रा में लूँगी इसका इलास्टिक के लिए तो यहां पर हमें अब चुन की ज़रूरत नहीं है हम इसको बैल की शेप नहीं देंगे हम इसकी शेप यही रखेंगे और इतनी ही इसकी जितना है चुड़ाई इतनी ही बैल हम लगाएंगे तो यह देखें यह जो साइड में पीसिस बचे थे इसी में से इसकी बैल लगेगी तो यहां पर इसकी चुड़ाई 10 इंच है तो 10 को हम 4 दफा करें तो मुझे 40 इंच तक इसकी लंबाई चाहिए और यह जो इसकी यह वनी है यह मुझे तो आप अपने साइज के मेजरमेंट के हिसाब से अकॉर्डिंग रख सकते हैं इसकी लेंद आप पहले ज्यादा बढ़ा लें यह अगर फुल आपको बड़ी लेडिस की ट्यूली शलवार बनानी है तो उसके हिसाब से आप कटिंग का स्टाइल यही रखें और आप अपन उसके में फैबर्र कट कर लिया है इसे जोल लगा कर मैं यहां पर अटाइज कर दूंगे बाद में लेकिस सबसे पहले जो अटायज करेंगे वह इसका आसन यह देखें इस तरह खोल लेंकि यह दबल कपड़ा अदुश्रे के उपर है और सबसे पहले इसकी हम आसन की इस त लगाने के बाद इससे हम सीधा करेंगे तो यह हमारा आसम द्यार हो गया है इस तरीके से और यह वाली हमारी शेप इसके पर आएगी तो सबसे पहले यहां पर यहां पर सबसे पहले हम इसके पर लैस लगा लेंगे अगर आपने कोई लैस लगानी है तो सबसे पहले लैस लगा लें नहीं तो फिर इसी तरह इसको स्लाइड लगा लें यह दखें आसम जोडने के बाद यह मेरा आसम जोड़ गया है यहां से अब मैं इसके पर लैस करेंगे और बाद में यहां से स्टिच करेंगे तो इसके लिए पहले आप चाहें तो इसकी पूरी इस तरीके से स्टिच करते हुए यहां से नीचे से घुमाँकर फिर वापस इस तरफ ले आए और उसके बाद इसके नीचे मैं सेम लैचिंग की लैस लगा रही हूं तो उपर या नीचे जैसे भी आपको पसंद हो आप लैस रपके इसको अटैज कर सकते हैं अनल यहां पर हम निचार लगा लेंगे कि जितना हमें ऊपन रखना है कि अ हुआ यहां पर जितना भी ऊपन रखना है इसके निचार लग जागे तो इस लिक पर हम Loss लगाते हैं और साफ़ास लगाते है यह देखे लास लगाने के बाद इसकी look कुछ इस तरह से आई है अब मैं यहाँ पर रोक्ते रॉकारें और स्कुर्ड कर लोगी और सिसे में यहाँ से उपन रखना है यहां से मैं स्लाई स्टार्ट करूंगी और नीचे वाले कपड़े के उपर रखते हुए इस तरहां स्लाई लगा लूँगी दोनों पाए चुको और यहां से बंद कर दूँगी यहां देखिए मैंने पिन्नों की बदक से सेटिंग कर लिए और अब मैं इसे यहां रखकर स्लाई लगा लेगी नीचे वाला कपड़ा भी देखते जाऊंगी और लैस के साथ सथ रखते हुए यहां स्लाई लगा लेगी तो यह देखिए शलवार की फाइनल लुक लास्टिक अभी इसके ने नहीं डाला आप चाहें तो लास्टिक को स्टिच भी कर सकते हैं साथ तो उमीद करती हूं मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर जरूर कर दें और चैनल आप सुड़ी में मलकात होगी तब तक के लिया लाहफेज